हेलो फ्रेंड्स ऑनलाइन नर्सरी में आपका स्वागत है और मैंने कुछ प्लांट्स ओर्डर किये थे माँ अन्नपोर्ना नर्सरी से आज उसी का पैक्जिंग आपको ओपन करके दिखाऊंगा मेरा नाम राज है और मैं लखनो से यह मेरा पार्सल आज ही आया है और जस दिन मैंने ओर्डर किया था उन्होंने उसी दिन इसको पैक्जिंग कर दी थी मतलब एक ही दिन में उन्होंने पैक्जिंग कर दी थी तो सर्वेस तो वाकई इतनी अच्छी मेरे ख्याल से किसी भी कलकता के नर्सरी के नहीं है जो एक ही दिन में आपकी पैक्जिंग कर देते हों और अनुकूर्ण नरसरी के जो ओनर है उनका नाम है अनुकूल मोदक और ये आपका राधा नगर खाल पार तारापूर नदिया में पड़ता है इनका मोवाइल नंबर वगयरा मैं डिस्क्रप्शन में दे दूगा अभी तो मैं प्लांट देखूँगा किस तरह के इनके हैं किस तरह के नहीं है फिर मैं आपको उसका पूरा इमानदारी के साथ जो भी जैसा है वो मैं आपको रिव्यू करके दिखाऊँगा है देखे प्रेंट्स क्लांट्स आपके सामने हैं मजह नहीं लगता है कि मुझा कुछ केहने की जरूरत है जिस तरह कि आप को यहां पे जे दिख अधहितं के vibe इससे बेस्ट तरीके से भी कुछ आ सकता है मुझे तो नहीं लगता है साइधी कोई नर्सरी ऐसी हो कलकता में जो इतनी अच्छे से प्लांट को भेज सके चलिए एक एक करके प्लांट को ओपन करते हैं और दिखाते हैं कौन-कौन से हैं मुझे तो बहुत अच्छा लगा अन इसमें तो नो डाउट साइधी इतने हल दी किसी नर्सरी से हमको और दूसरी से मिल सकें इवन प्लांट्स थोड़े से भी शॉक में नहीं है थोड़ा सा भी इन में शॉक नहीं लगा हुआ है काफी अच्छी कंडिशन में हैं चलिए देखते हैं प्लांट्स मैंने ओपन कर वड़ा हैं अब आप इनको देखेए यह प्लांट्स को किया किसी नर्सरी में आप इस तरह के प्लांट्स मिल सकते हैं अब सोच कि 1996 को में ओल्रान नाइन में इतने अट्शे प्लांट्स किसी भी natores से मिल सकते हैं आफलाइन में तो मैं मान सकता हूँं कहीं पर सायर कलती से तो यह मतलब बिलकुल भरुसा ही नहीं किया जा सकता है कि अधिया प्लांट यह दिखिए इप आलिमार मैंगो है मतलब बहुत बढ़ गए मुझे तो अगर नर्सरी को खिताब देना होता है तो मैं इसको नंबर वन कलगथा की नर्सरी घोसित कर देता पर इनका प्लांट बहुत ही अच्छा है देखिए एग भी लीव देखिए कोई भी ना डैमेज हुई है जब कि आने में और देखिए प्लांट की ग्रोथ वगरा बिल्कुल जवांतरस्त बहुत बढ़िया और पूरी सोयल में है बढ़िया से वो भी कवर्ड है पद्नी से औ दूसरा प्लांट देखिए इसका ट्रंग देखिए आप यह डवल ग्राफ्टेड है एक में मलिका है एक में आमरपाली है देखिए कि अतनी गजब टी ग्रोथ है इसमें दोनों बहुत ही अच्छे से चल रहे हैं मुझे तो काफी अच्छे से लग रहे हैं और इनकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी है इतनी दूर से इतने अच्छे प्लांट आना मुस्किल होता है बाकी तो प्लांट तो सभी नर्स्रियां भेज देती है नौर्नल पर में चीज होती है उनकी ग्रोथ वो किस तरह का प्लांट आपको देते देखिया मतलब आपको आख बंद करके आप अगर मंगवा लें तब भी आपको नुकसान नहीं होना है और मैं तो यह कहना चाहूंगा कि यह सब जितने भी प्लांट हैं यह सब अगर आप किसी दूसरी नर्सरी से उनका कैटलॉक लेके चेक करेंगे तो आपको सब में यह नर्सरी न कि बहुत अच्छा इन्हों ने भेजा है कि देखिए आप कि यह हरी भंगा मैंगो है कि इसको भी साइड में रखते है कि यह देखते है कि बनाना मैंगो है असल में इन्होंने जो टैग लगाए है वो बंगाली में हैं तो मुझे नहीं है मैं आपको लाश्ट में बता दूंगा कि कौन से मैंने प्लांट मंगाये थे क्योंकि टैग में और प्लांट में हमको नहीं पता चल ला है पर यह पता है कि सब जैन्यून प्लांट है इस वज़े से क्योंकि प्लांट काफी हैं और उनके अंदर इमानदारी जो है वो सबसे अच्छी क्वाल्टी है क्योंकि मैंने उनसे एक प्लांट लिया मांगा कि इनको ब्लैक स्टोन दे दीजे तो उन्होंने बोला कि ब्लैक स्टोन तो मैं मतलब आपको दे दूंगा पर उसमें जड़ों में फंगस लगा हुआ है वो चार महने के अंदर आप्या मर जाएगा और वो तीन सो रुपए का था अगर कोई दूसरी नरसरी होती तो वो प्लांट मेरे को दे देती कि भाई ले जाओ मुझे क्या करना मेरा तो सेल होई रहा पर उनकी इमानदारी के लिए तो एक लाइक बनता है भाई उन्होंने बहुत ही इमानदारी से चीजों को किया है और साइद इसी वजय से वो दूसरों की आप एच्छा पीछे हैं पर इमानदार लोग खेर ज्यादा दिन पीछे नहीं रह सकते हैं अगर आप उनके यह एक भी प्लांट और करेंगे तो आपको सेम इसी तरह की क्वाल्टी मिलेगी और सबसे इंपॉर्टन चीज है कि उनकी पैकजिंग और उनका कोरियर आप 10 प्लांट लें तब भी उनकी फैसल्टी वही रहेगी आपके लिए आप एक प्लांट लें तब भी फैसल्टी वही रहेगी वह सारी चीजों को तुरंट के तुरंट ही आपको एक ही दिन में आपका प्लांट आ जाएगा ऐसा नहीं है कि आपको बहुत समय लगेगा प्लांट आने में देखिए थोड़े से हमने माल्टा का प्लांट भी एक मंगाया था देखिया यह बारीवन है यह भुटानी है भुटानी माल्टा और यह आम के देखिया आप इन के आम में मैंने जो जो मंगाया था जो फ्लांट मंगवायाए थे चूंकि इसमंगड़ी मैं लिखें नहीं बता पाऊंगा मैंने जो मंगायते वारीवन माल्टा ए और गंत राज लेमन का था पालीमार मेंगव था Theस, इन कुट यह राज handful मतलब वो तीन बार फल देंगा और एकन थाए, 2 टाइम वो दो बार फल कर गए और एक कटहल का पेड मगवाया था भरत भारत, सुंद्री बेर मगवाया था और एक मियजाकी का प्लांट मगवाया था लेकिन वो भी वसायत कल आप आप आएगा मैं भूल गया था तो नेक्स टे उन्होंने पिर उसको कोरियर किया था देखिए आप इन प्लांट्स की हेल्थ बगरा देखिए मतलब आपको यह नहीं लगेगा कि आप किसी बाहरी नर्सरी से ले रहे यह जिस तरह के नर्सरी में देते हैं जो प्लांट आप करता हूं पहली बात तो उनकी जो फैसल्टी है अगर आप और करेंगे तो एक ही दिन में वो आपका तुरंट के तुरंट कोरियर कर देखते हैं उसी दिन दो तीम दिन के अंदर आपके पास आपका प्लांट आ जाएगा वो भी सेम इस कंडिशन में आप उसकी कंडिशन पर एक बार जरूर आप उनको और करिए और चेक करिए देखिए कैसे प्लांट आते हैं क्योंकि उनकी सर्विस सबसे अच्छी है मादूर्गा नरसरी से उनके पास भी मैंने ओर्डर किया था मादूर्गा नरसरी से भी ओर्डर किया था लेकिन उनके पास थोड़ा टाइम का इशू था तो उन्होंने गोला की भाई भी थोड़ा टाइम लग जाएगा तो मैंने का कोई नहीं और यहां पे आप देखिए आपको एक ही दिन में सारी स्पैसेल्टी मिल जा रही है सारी सुविदाए और इनका जो मोबाइल नंबर है अनकूल दाका उनका नाम है अनकूल मुदक वो उनको 30-40 साल का खुद का एक्सपीरियंस है ग्राफ्ट करने का और सबसे बड़ी बात है वो एक एक ब्रांच पे डबल डबल ग्राफ्टिंग खुद से करते हैं जैसे यह प्लांट है यह है त कोई भी अन्य मलिका कर दो तो वो अपनी तरफ से ही जो जो तुम बताओगे एक डाली पे वो तीन ग्राफ्ट चार ग्राफ्ट से करके आपको दे देंगा कुछ डबल ग्राफ्टिंग के प्लांट उनके पड़े भी है ट्रपल फॉर टाइम ग्राफ्टिंग है उनके पास तो अगर आप ओर्डर करेंगे तो आपको मिल जाएंगे वो प्लांट हिमसागर वगएरा अमरपाली आप किसी प्लांट पे दो तीन ग्राफ्टिंग अपनी अनुसार आप पाच ग्राफ्टिंग करना चाहते हैं तो आप पाच करवाईए आप कितनी भी ग्राफ्टिंग उस पर करवा सकते हैं, इनका मोबाइल नंबर मैं आपको दिये दे रहा हूँ, 8016459235 और इनका जो दूसरा नंबर है, वो है, 8509249218 यह दोनों नंबर है, और मेरे ख्याल से कि इनके प्लांट बेस्ट आफ बेस्ट हैं, जो मुझे लगे है, यह भारत सुंदरी बेर का था, यह भी थोड़े छोटे प्लांट है, उगंधराज का है, यह भी लगे, बाकी आपका कैसा व्यू है, आप कमेंट सेक्शन में ज़रू बताइएगा, और एक बार ज़रू चेक आउट करिएगा इस नर्सरी को, क्योंकि यहाँ पर आपको बेस्ट आफ क्वाल्टी, और सबसे इंपॉर्टेंट है, कि आपको सर्विस इतनी अच्छी मिलती है, जो मैं गरंटी लेता हूँ, कोई दूसरी नर्सरी इतनी अच्छी आपको सर्विस दे ही नहीं सकती है, कोई भी कलकत्ता कि गिनी चुनी नर्सरी आगर 5-6 होंगी, तो भले आपको इतनी अच्छी सुविधाय दे दे, लेकिन बाकी नर्सरी इतनी जल्दी आपको मतलब कोई क्ली रिस्पॉंड और यह सब मुस्किल है कर पाना, तो एक बार जरूर आप उनको अपनी सेवा का मौ का दे, और देखें कि प्लांट कितने अच्छे और हेल्दी आपको मतलते हैं, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक यू, गुड दे